Hello everyone, welcome in YouTube channel Nurturing Medicos. तो गाइस, जैसे कि आपको पता है, हम लोग लेक्चर नंबर फोर्थ करने वाले हैं अपने इनऑर्गेनिक Pharmaceutical Chemistry का, जिसमें कि हम लोग बात करने वाले हैं limit test for iron. ठीक है, तो देखो जैसा कि स्क्रीन पे देख सकते हो कि limit test for iron यहाँ पे लिखा गया है, ये टॉपिक आज हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, तो limit test of iron या limit test for iron हम लोग क्यों करते हैं, मतलब क्यों परफॉर्म करते हैं ये टेस्ट? तो ये हम लोग करते हैं कि किसी भी सैंपल में पता करने के लिए कि iron ऐसा इम्प्योरिटी प्रेजेंट है कि नहीं, और अगर प्रेजेंट है तो वो उसकी क्वांटिटी क्या है, कंपेयर करके standard से पता करते हैं कि कितना क्वांटिटी में वो प्रेजेंट है। ठीक है, तो देखो वही चीज़ मैं नोट्स के लिए आपका लिख दिया हूँ यहाँ पे कि helps in determination of presence of iron as impurity, कि iron जो है आपका इम्प्योरिटी के रूप में किसी भी अगर सैंपल में प्रेजेंट है कि नहीं, उसको डिटरमाइन करने के लिए, पता करने के लिए हम लोग limit test परफॉर्म करते हैं iron का। ठीक है, और to determine quantity of iron present in the sample, या सैंपल में दिए गए सैंपल में कितना iron का क्वांटिटी है उसको पता करने के लिए। ठीक है, अब देखो यहाँ पे लिखा गया है कि iron, देखो एक बेसिक सा ये बात है कि जो आपका iron होता है बेसिकली इसको हम लोग एफ ई से रिप्रेजेंट करते हैं iron. ठीक है, तो ये दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, एक एफ ई टू प्लस और दूसरा एफ ई थ्री प्लस। ठीक है, तो एफ ई टू प्लस को हम लोग क्या कहते हैं, फेरस, क्या बोलते हैं, कौन सा फॉर्म, फेरस फॉर्म, जबकि एफ ई थ्री प्लस को हम लोग कहते हैं फेरिक। तो जो हम लोग का रिएक्शन होने वाला है basically limit test for iron में, वो हम लोग फेरस को यूज करेंगे। ठीक है, यूज क्या करेंगे, मतलब यूज़ तो हम लोग फेरिक को भी कर सकते हैं, लेकिन जो आपको मेन रिएक्शन जो शो करेगा वो फेरस शो करेगा। ठीक है, यानी कि अगर सैंपल में फेरिक फॉर्म भी प्रेजेंट है तो हम लोग जो रिएजेंट यूज़ करेंगे वो फेरिक फॉर्म को फेरस फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, फिर फेरस फॉर्म आपका रिएक्ट करके आपका प्रोडक्ट फॉर्म करेगा, जिसके जिससे हम लोग को पता चलेगा कि हाँ ये आपका इम्प्योरिटी iron जो है वो प्रेजेंट है। ठीक है, अभी रिएक्शन हम लोग देखेंगे तो अच्छे से समझ में आने वाला है। ठीक है, और ओवरऑल फिर आपको ये समझाने के बाद मैं ये भी बताऊंगा कि आप कैसे पता करें कि यहाँ पे ये जो परफॉर्म किया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो limit test, इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है, क्यों ये जो रिजल्ट आया है limit test का वो एक्यूरेट नहीं है। ठीक है, तो अब हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं अपना limit test for iron. तो देखो यहाँ पे लिखा गया है iron in ferric or ferrous form is not toxic with the taken orally or parenterally in the quantity in a limited form. देखो आपको जैसा पता है कोई भी चीज़ हमारा टॉक्सिक तब तक नहीं कॉज करता है जब तक हम उसको लिमिटेड फॉर्म में ले रहे हो। ठीक है, अगर आप डिज़ायर्ड अमाउंट या लिमिटेड अमाउंट से किसी भी चीज़ की अगर क्वांटिटी बढ़ा दोगे तो कॉमन सी बात है वो टॉक्सिसिटी कॉज करेगा बॉडी में। ठीक है, चाहे वो iron की बात हो या किसी भी हम लोग पर्टिकुलर सब्सटेंस की बात करें। ठीक है, तो स्पेसिफिकली अगर iron की बात करें तो अगर हम लोग इसको ओरली ले रहे हैं या तो पेरेंटली ले रहे हैं। ओरली मतलब क्या, डायरेक्ट अगर हम लोग जैसे ड्रग वगैरह ले रहे हैं, फूड सप्लीमेंट्स हो गए जितने, या जितने भी iron के सप्लीमेंट्स हो गए, iron की गोलियां आती हैं खाने के लिए अगर iron की बॉडी में कमी हो, ठीक है, तो अगर वो हम लोग खा रहे हैं, या तो फिर पेरेंटली यानी क्या होता है इंजेक्टेबल, यानी इंजेक्शंस के फॉर्म में अगर हम लोग ले रहे हैं डायरेक्ट ब्लड स्ट्रीम में अपने, तो वो हमारा टॉक्सिक नहीं होता है। ठीक है, अगर वो लिमिटेड फॉर्म में है, एक लिमिट में है अगर हम लोग उसको ले रहे हैं। लेकिन अगर एक लिमिट से अगर वो लिमिट क्रॉस हुई, अगर उस लिमिट से ज़्यादा आप लोगे तो क्या होगा, एस इम्प्योरिटी की तरह काम करेगा और आपके बॉडी में टॉक्सिसिटी कॉज कर सकता है। तो दिस टेस्ट जो हम लोग परफॉर्म करते हैं limit test for iron is carried out किस लिए करते हैं, for controlling the iron impurities in pharmaceutical substance. क्योंकि आपको पता है हम लोग फार्मेसी में बेसिकली ये इनऑर्गेनिक Pharmaceutical Chemistry पढ़ रहे हैं, यानी कि फार्मास्यूटिकल यानी फॉर्मुलेशंस जितने भी हो रहे हैं आपके फार्मेसी कंपनीज में, इंडस्ट्रीज वगैरह में, तो फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन क्या हुआ, ड्रग की बात करेंगे, ठीक है। तो यानी कि किसी भी ड्रग में कितनी आयरन की इम्प्योरिटी है उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग ये limit test for iron perform करते हैं, ठीक है। अब देखो रिएक्शन की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो रिएक्शन जो है आपका ये बेस्ड होगा फेरस यानी F E two plus react करेगा thioglycolic acid से, ठीक है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है S H C H two C double O H. Structure बनाओगे तो ऐसा H S C H two C double O H, ठीक है, ऐसा ये आपका thioglycolic acid होता है, जिसका कि दूसरा नाम mercaptoacetic acid भी होता है, जो कि वाइवा वगैरह में आपसे पूछा जा सकता है अगर प्रैक्टिकल एग्जाम दे रहे हैं आप तो, ठीक है। अभी तो फिलहाल थ्योरी पे फोकस करिए, बाकी, अ, वन पॉइंट फाइव मार्क्स में या दो मार्क्स में पूछा जा सकता है, ठीक है। यानी thioglycolic acid को हम लोग mercaptoacetic acid भी कहते हैं। तो ये जो हम लोग रिएक्शन कराते हैं फेरस का thioglycolic acid के साथ in the presence of citric acid and ammonia, ठीक है, सिट्रिक एसिड और अमोनिया के प्रेजेंस में फेरस और thioglycolic acid का रिएक्शन कराएँगे, जो कि रिजल्टेंट जो हमारा जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा उसे बोलते हैं ferrous thioglycolate. क्या बोलेंगे, यहाँ पे लिखा है ferrous thioglycolate, जिसका कि ये स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये आपका एक देखो ये चिलेट फॉर्म हुआ है, यानी कि बेसिकली रिंग स्ट्रक्चर फॉर्म हुई है, ठीक है। अब रिएक्शन अगर मैं लिख के बताऊँ कैसा हुआ है कैसे आपका, तो देखो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ferrous F E two plus react किया H S C H two C W H, जो कि आपका, अ, thioglycolic acid या mercaptoacetic acid है, इसका दो मोल हम लोग लेंगे, two mole in the presence of citric acid, citric acid and ammonia. अभी मैं आपको यूज़ बताऊंगा कि सिट्रिक एसिड हम लोग क्यों यूज़ कर रहे हैं, कोई और एसिड क्यों नहीं यूज़ कर रहे हैं, या तो अमोनिया क्यों यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इसमें तो सिट्रिक एसिड या अमोनिया जो कि फिर फॉर्म करेगा आपका ferrous thioglycolate, फेरस यानी एफ ई thioglycolate, ये लिख दोगे यहाँ पे आप ऐसे H S C H two C double O H, क्योंकि आपको पता है आयरन पे यहाँ पे टू प्लस चार्ज है, तो यहाँ पे टू यहाँ पे ऐसे यहाँ पे हम लोग मेंशन कर देंगे, ठीक है। तो ferrous thioglycolate बन गया आपका, प्लस टू एच प्लस आपका रिलीज होगा। अब अगर मैं इसकी, अ, चिलेट की स्ट्रक्चर यानी कि रिंग की स्ट्रक्चर की बात करूँ तो कैसा होगा, ऐसा देखो S, C H two S H, यहाँ पे आयरन, यहाँ पे सी डबल ओ, यहाँ पे सी डबल ओ, यहाँ पे S H C H two, ठीक है, ये ऐसा कुछ, ये आपका एक रिंग स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखोगे सी डब्ल्यू एच है, सी डब्ल्यू, ठीक है, यानी सी डब्ल्यू एच का एक एच यहाँ से रिमूव हुआ है और एक एच यहाँ से रिमूव हुआ है, तो दो एच प्लस जो आपका रिमूव हो रहा है वही हम लोग यहाँ पे ये मेंशन करते हैं टू एच प्लस, ठीक है। और ये जो फेरस थायोग्लाइकोलेट जो प्रोडक्ट बन रहा है ये आपका deep pink colour to purple colour हो सकता है, ठीक है। ये जो फेरस थायोग्लाइकोलेट आपका बना है वो डीप पिंक टू रेडिश या purple colour का होगा, ठीक है। और अगर डायरेक्ट पूछा जाए किस कलर का होता है तो हम लोग डायरेक्ट purple colour भी बोल सकते हैं कि purple colour का प्रोडक्ट फेरस थायोग्लाइकोलेट फॉर्म होता है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, रिएक्शन की बात हो गई। अब प्रिंसिपल की बात करूँ तो, तो प्रिंसिपल में आपको बता दिया था कि प्रिंसिपल क्या होता है, लिखने लिखने के लिए हम लोग बस वही जो रिएक्शन हो रहा है उसको हम लोग इंग्लिश में थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। तो प्रिंसिपल की बात करूँ तो जो limit test है iron का आपका, limit test of iron किस पे डिपेंड है, depend on the interaction of thioglycolic acid. ये आपका thioglycolic acid और iron यानी एफ ई टू प्लस के साथ रिएक्ट करता है in the presence of citric acid, citric acid के प्रेजेंस में, ठीक है। This result in the formation of complex structure of ferrous thioglycolate. जैसा मैं आपको बताया कॉम्प्लेक्स यानी कि चिलेट रिंग स्ट्रक्चर बनता है फेरस थायोग्लाइकोलेट का, which appear as pink to deep reddish purple colour, ठीक है, जो कि डीप पिंक से purple colour का अपीयर हो सकता है, रेडिश पर्पल बोल लो या purple colour का, ठीक है। अब देखो एक बात हम लोग को समझना यहाँ पे चाहिए, उससे पहले थोड़ा सा मैं इरेज कर लेता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे अगर बात करूँ कि ये जो thioglycolic acid क्यों यूज कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, ठीक है, तो अगर आपका जो सोल्यूशन है, तो अगर आपका जो सैंपल है, अगर उसमें मान लो iron, क्योंकि iron का limit test परफॉर्म करो तो iron जो है अगर फेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है तो ये thioglycolic acid फेरिक फॉर्म जो iron का उसे रिएक्ट करेगा और फॉर्म करेगा फेरस फॉर्म। कैसे? फेरिक फॉर्म जो है ये आपका रिएक्ट करेगा thioglycolic acid के साथ, thioglycolic acid के साथ, और इसको रिड्यूस कर देगा फेरिक को फेरस फॉर्म में एफ ई टू प्लस में। फिर एफ ई टू प्लस इसी thioglycolic acid से, thioglycolic acid से रिएक्ट करके फेरस थायोग्लाइकोलेट बनाता है। क्या बनाता है? फेरस थायोग्लाइकोलेट, जो कि purple colour का होता है। तो ये thioglycolic acid का काम हो गया, क्योंकि सैंपल में देखो फेरस फॉर्म भी हो सकता है, फेरिक फॉर्म भी हो सकता है। तो अगर फेरिक फॉर्म है तो thioglycolic acid फेरिक फॉर्म से रिएक्ट करके उसको रिड्यूस करेगा और फेरस फॉर्म बनाएगा, फिर उसे रिएक्ट करके आपका फेरस थायोग्लाइकोलेट बना देगा, ठीक है। और अब हम लोग बात करें यहाँ पे सिट्रिक एसिड क्यों यूज किया गया है और अमोनिया क्यों यूज किया गया है। तो देखो जो, तो अगर मैं बात करूँ कि अमोनिया को अगर हम लोग क्यों डिजॉल्व कर रहे हैं हमारे सोल्यूशन में, तो देखो अमोनिया का क्या काम है, ये हमारे जो सोल्यूशन को बेसिक या अल्कली मीडियम प्रोवाइड करता है, बेसिक मीडियम प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब क्यों, अब बेसिक मीडियम प्रोवाइड करने की ज़रूरत क्या पड़ी, तो जो आपका फेरस थायोग्लाइकोलेट जो प्रोडक्ट बन रहा है, ये जो पिंक कलर, जो पिंक कलर का, डीप पिंक बोल लो या तो purple colour का, वो इसकी एक क्वालिटी है इस प्रोडक्ट की, क्या है कि ये आपका एसिडिक मीडियम में या तो न्यूट्रल मीडियम में कलरलेस होता है। जो आपका ferrous thioglycolate है वो एसिडिक मीडियम में या तो न्यूट्रल मीडियम में कलरलेस होता है, जबकि बेसिक मीडियम में आपका पिंक कलर होता है या तो purple colour का होता है, ठीक है। इसीलिए ताकि कलर अपीयर हो सके हम लोग अमोनिया को मिलाते हैं, क्योंकि अमोनिया क्या होता है, एन एच थ्री होता है, बेसिक इन नेचर होता है। तो इसको ऐड करने से हमारा जो सोल्यूशन होगा वो बेसिक हो जाएगा और बेसिक मीडियम में जो ferrous thioglycolate है वो आपका purple colour शो करेगा, इसलिए, ठीक है। और बात करूँ अगर सिट्रिक एसिड क्यों ऐड करते हैं, तो सिट्रिक एसिड का देखो काम क्या है कि ये प्रिवेंट करता है प्रेसिपिटेशन ऑफ Iron, ठीक है, Iron के प्रेसिपिटेशन को प्रिवेंट करता है। अगर मान लो Iron जो है, ये सिट्रिक एसिड बात करूँ, अगर Iron जो है अगर वो प्रेसिपिटेट हो गया तो हमारा चीलेट जो रिंग होगी वो फॉर्म नहीं होगी, ठीक है। जैसे देखो अगर ये मान लो हमारा ये नेस्लर सिलेंडर है ऐसा, ठीक है, यहाँ पे Iron का प्रेसिपिटेट यहाँ पे बन गया है, ठीक है। अगर सिट्रिक एसिड ऐड नहीं किए हैं तो रिएक्शन में thioglycolic acid प्रेजेंट है, तो आपका ये इससे रिएक्ट करके आपका किलेट या चिलेट बोलो फॉर्म नहीं कर पाएगा, ठीक है। इसलिए हम लोग कि ये आपका यूनिफॉर्मली डिजॉल्व रहे हमारे पूरे सोल्यूशन में, इसलिए हम लोग सिट्रिक एसिड ऐड करते हैं ताकि प्रेसिपिटेशन ना फॉर्म हो सके Iron का, ठीक है। और Iron जब यहाँ पे प्रेजेंट रहेगा, अगर हमारे इस सोल्यूशन में अगर Iron प्रेजेंट रहेगा तो इससे thioglycolic acid रिएक्ट करके हमारा ferrous thioglycolate easily form कर सकता है, जो कि चिलेट स्ट्रक्चर या रिंग स्ट्रक्चर बनता है, जिसका यहाँ पे मैं आपको स्ट्रक्चर बना के दिखा दिया हूँ, ठीक है। अब देखो वही चीज़ मैं प्रिंसिपल में लिख दिया हूँ यहाँ पे, यहाँ तक हम लोग बात कर लिए थे कि result in the formation of complex structure of ferrous thioglycolate which appear as a pink to deep reddish purple colour, ठीक है। अब बात करूँ ferrous thioglycolate is stable compound for a long duration in the absence of air. जो प्रोडक्ट ferrous thioglycolate बना है वो स्टेबल होता है कब, in the absence of air. अब ये बात है कि एब्सेंस ऑफ एयर क्यों, क्योंकि अगर एयर प्रेजेंट होगा तब क्या होगा, इधर देखो यहाँ पे लिखा है absence of air because if air present then iron form ferrous oxide, क्योंकि Iron जो होता है वो आपका नॉर्मली ऑक्सीजन से रिएक्ट करके Iron ऑक्साइड बना देता है, जो कि पॉइजनस इन नेचर होता है, ठीक है। इसीलिए आपका प्रोडक्ट जो है वो आपका फॉर्म नहीं हो पाता है या डिग्रेड हो जाता है जो ferrous thioglycolate है, इसलिए हमें एब्सेंस ऑफ एयर में परफॉर्म करना होता है ये, ठीक है। अब देखो भाई, फिर मैं आपको बताया अमोनिया क्यों यूज़ करते हैं, उसको मैं आपको नोट्स के लिए लिख दिया हूँ कि ammonia used because ferrous thioglycolate is colourless in neutral और एसिडिक मीडियम। जो ferrous thioglycolate है वो एसिडिक या न्यूट्रल मीडियम में कलरलेस होता है। The colour develop only in the presence of alkali, alkali या बेसिक मीडियम में ही अपीयर होता है जो ferrous thioglycolate, जो ferrous thioglycolate का पिंक कलर, इसलिए अमोनिया को यूज करते हैं, ठीक है। और सिट्रिक एसिड को क्यों यूज करते हैं, थोड़ा सा इरेज करता हूँ देखो। तो सिट्रिक एसिड यूज करते हैं prevent the precipitation of iron, जैसा मैं आपको बता दिया, तो जैसा मैं आपको बता दिया, ठीक है। अब देखो जो हम लोग जो limit test परफॉर्म कर रहे हैं तो उसके लिए हम लोग को अब कैसे परफॉर्म करना है, उसके लिए प्रोसीजर क्या है, तो उसके लिए यहाँ पे प्रोसीजर की बात करूँ तो सबसे पहले आपको दो नेसलर सिलेंडर लेना है, टेक टू नेसलर सिलेंडर जिसका कि वॉल्यूम फिफ्टी एम एल होगा। लेबल वन एस टेस्ट, एक को टेस्ट उस पर लेबलिंग करो, दूसरे को स्टैंडर्ड करो, यहाँ पे एस टी डी शॉर्ट में स्टैंडर्ड, ठीक है। तो क्योंकि देखो आपको पता है limit test हमेशा कंपेयर किया जाता है स्टैंडर्ड से, और स्टैंडर्ड कैसे बनाते हैं वो फार्माकोपिया में हमारे जो ड्रग की बुक है बेसिकली उसमें प्रेजेंट होता है, उसमें लिखा होता है, तो उसको फॉलो करते हैं हम लोग। तो ये जो हम लोग आयरन का limit test देख रहे हैं वो अकॉर्डिंग टू फार्माकोपिया 1996 एडिशन से है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो स्टैंडर्ड कैसे प्रिपेयर करेंगे और सैंपल कैसे प्रिपेयर करेंगे, तो देखते हैं, क्योंकि स्टैंडर्ड से ही हम लोग को कंपेयर करके बताना होता है कि हमारा limit test जो है वो पास होगा कि फेल, इसलिए स्टैंडर्ड कैसे बनाते हैं वो देखो। पहला है, जो मैं, पहला जो स्टेप है वो क्या है कि dilute two M L of standard iron solution, standard iron solution का दो एम एल लेना है और फोर्टी एम एल ऑफ वाटर में उसको डिजोल्व कर देना है नेसल सिलेंडर में, ठीक है। और ये जो standard iron solution वो कैसे प्रिपेयर होगा अभी मैं आगे बताऊंगा, पहले बस इतना ध्यान दो कि दो M L of standard iron solution आपको लेना है, उसको चालीस एम एल ऑफ वाटर में डिजोल्व करना है, ठीक है। जैसे नेसलर सिलेंडर लिए, इसमें दो एम एल डाले standard iron solution और चालीस एम एल वाटर डाल दिए, ठीक है। फिर दूसरा स्टेप क्या है, add two M L of twenty percent weight by volume solution of iron free citric acid. दूसरा स्टेप क्या है कि दो एम एल आपको लेना है सिट्रिक एसिड का, जो कि आयरन फ्री होना चाहिए, आयरन उसमें नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर आयरन वगैरह होगा किसी भी रिएजेंट में तो हमारा थोड़ा सा जो टेस्ट है वो एक्यूरेट परफॉर्म नहीं हो पाएगा, क्योंकि आयरन होगा तो वो भी अपना सेपरेट सेपरेट कलर देने लगेगा, जिससे कि, अ, हमारा limit test है वो उतना एक्यूरेट रिजल्ट नहीं दे पाएगा, ठीक है। तो जो हमारा सिट्रिक एसिड होगा उसका कंसंट्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पे लिखा है twenty percent weight by volume concentration होना चाहिए, उसका दो एम एल हम लोग इसमें डिजोल्व करेंगे। दो एम एल यानी कि सिट्रिक एसिड डाल दिए and zero point one M L of thioglycolic acid, फिर इसमें zero point one M L thioglycolic acid डालेंगे, ठीक है, और अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर make solution alkali with iron free ammonia solution, फिर आपको हम लोग को सोल्यूशन को बेसिक बनाना होगा, तो उसके लिए हम लोग को अमोनिया ऐड करना होगा, और तब तक अमोनिया ऐड करते रहेंगे जब तक सोल्यूशन का जो नेचर है वो बेसिक नहीं हो जाता है, ठीक है। फिर लास्ट में क्या करना है आपको, dilute to fifty M L with water, पचास एम एल तक आपको वॉल्यूम मेकअप कर देना है, टोटल वॉल्यूम पचास एम एल तक सोल्यूशन का हो जाना चाहिए। फिर ऑब्जर्व करना है आपको कि जो स्टैंडर्ड प्रिपेयर हुआ उसका कलर क्या है, ठीक है। सिमिलरली अब बात करूँ अगर टेस्ट को कैसे परफॉर्म करना है या कैसे बनाना है, तो जो टेस्ट या सैंपल होगा उसको बनाने के लिए dissolve the specified quantity of the substance in distil water, आपको डिस्टिल वाटर में एक स्पेसिफाइड क्वांटिटी आपको डिजॉल्व करना है। अब वो जो इस पर सैंपल हो सकता है वो अननोन, उसमें मतलब कि आपको अननोन भी हो सकता है नोन भी हो सकता है, कि अननोन हो जाएगा मतलब कि उसमें कि अगर आयरन प्रेजेंट है कि नहीं आपको ना बताया गया हो और आपको दिया गया हो कि परफॉर्म करके बताओ limit test कि इसमें आयरन की इम्प्योरिटी प्रेजेंट है कि नहीं, या तो फिर अगर नॉन सैंपल दिया जाता है कि ये, ये आपका ये सैंपल है, आपको जैसे मान लो दे दिया गया कि, कि ferrous sulphate है, तो इसमें आप पता करो कि आयरन की इम्प्योरिटी प्रेजेंट है कि नहीं, तो आपको ferrous sulphate से पता चला कि फेरस यानी इसमें आयरन तो प्रेजेंट है ही, तो कॉमन सी बात है कि limit test शो करेगा, यानी इम्प्योरिटी जो है आपका वो पता चल जाएगा हम लोग को इस टेस्ट को परफॉर्म करने से, तो ये नॉन सैंपल हो गया, ठीक है। तो सैंपल नॉन या नॉन भी हो सकते हैं, दोनों में से कोई भी, ठीक है। तो क्या करना है, स्पेसिफाइड अमाउंट लेना है सैंपल को, उसको डिजोल्व करना है डिस्टिल वाटर में, ठीक है, and transfer to Nessler cylinder, Nessler cylinder में ट्रांसफर कर देना है। देन बाकी स्टेप देखो यहाँ से प्रोसीजर सेम होता है, ठीक है। थोड़ा सा एक मिनट देखो, मेन आपका जो डिफरेंस होता है दोनों स्टैंडर्ड और सैंपल में क्या होता है, आपका ये जो फर्स्ट स्टेप होता है स्टैंडर्ड में आपको फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग आपको वहाँ पे मेंशन होता है क्या करना है, कैसे स्टैंडर्ड सोल्यूशन बनाना है वो देखना होता है। तो यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे स्टैंडर्ड Iron सोल्यूशन दो एम एल लेना था, चालीस एम एल वाटर में डिजोल्व किए, जबकि टेस्ट सैंपल, टेस्ट या सैंपल को बनाने के लिए हम लोग स्पेसिफाइड अमाउंट लिए और वो डिस्टिल वाटर में डिजोल्व करके नेसल सिलेंडर में पुट कर दिए, ठीक है। अब बाकी स्टेप क्योंकि आपको कंपेयर करना है तो दोनों में इक्वल इक्वल चीज़ मिलाओगे, इक्वल क्वांटिटी का, तभी हम लोग कंपेयर करेंगे। एक में ज़्यादा एक में कम कर दोगे तो ऑटोमेटिक जो हमारा टेस्ट होगा वो फेल हो जाएगा, इसलिए बाकी स्टेप आपका सेम होगा दोनों में। तो फिर वही सैंपल को प्रिपेयर करने के लिए दो M L of twenty percent weight by volume iron free citric acid put करोगे, फिर zero point one M L of thioglycolic acid करोगे, फिर मिक्स कर दोगे। Then make alkaline solution, solution को बेसिकली बेसिक बनाओगे with iron free ammonia, ammonia को ऐड करके जब तक कि सोल्यूशन का नेचर बेसिक नहीं हो जाता तब तक अमोनिया को ऐड करते रहेंगे। फिर फोर्थ स्टेप क्या है कि dilute to fifty M L with water, volume को मेकअप कर देना पचास एम एल तक, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जितना भी आप पहले सब केमिकल्स डाल चुके हैं, लास्ट में क्या करना है कि जो मार्क है आपका fifty M L Nessler cylinder पे, वहाँ तक टोटल वॉल्यूम बना देना है वाटर के थ्रू, वाटर ऐड करके, ठीक है। देन लास्ट में क्या करना है, ऑब्जर्व द अपीयरेंस, उसके अपीयरेंस को ऑब्जर्व करो कि इसका कैसा कलर है, ठीक है। फिर दोनों को कंपेयर कर लेंगे, स्टैंडर्ड और सैंपल का कलर मिला के दोनों को हम लोग कंपेयर कर लेंगे कि जो सैंपल है वो स्टैंडर्ड से डार्कर है कि लाइटर है। अगर लाइटर होगा कलर में तो हमारा जो limit test है वो पास होगा, और अगर डार्कर होगा तो हमारा limit test जो है वो फेल हो जाएगा, ठीक है। अब मैं आपसे बात किया था कि जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन ऑफ Iron तो उसको कैसे बनाना है, ठीक है, क्योंकि आप स्टैंडर्ड बना रहे हो तो उसका स्टैंडर्ड सोल्यूशन ऑफ Iron कैसे बनाओगे, जिसका हम लोग दो एम एल ले रहे थे, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा था, मेंशन किया था यहाँ पे, देखो two M L of standard iron, यहाँ पे एक मिनट, ये देखो यहाँ पे, ठीक है। तो इसको स्टैंडर्ड Iron सोल्यूशन कैसे बनाना है, वहाँ पे देखो लिखा है कि preparation of standard iron solution. सबसे पहले आपको फेरिक अमोनियम सल्फेट लेना है, क्या लेना है, फेरिक अमोनियम सल्फेट, उसका one point seven two six gram dissolve करना है ten M L of H two S O four. One point seven two six gram of आपको लेना है फेरिक अमोनियम सल्फेट और दस M L H two S O four में आपको डिजॉल्व करना है। H two S O four का जो कंसनट्रेशन होना चाहिए वो जीरो पॉइंट वन नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, इसके बाद वन थाउजेंड एम एल तक वॉल्यूम मेकअप कर देना है, ठीक है। एक हज़ार एम एल तक आपको टोटल वॉल्यूम सोल्यूशन का बनाना है, सोल्यूशन का टोटल वॉल्यूम बना देना है आपको एक हज़ार एम एल यानी कि एक लीटर तक, ठीक है, वाटर के मदद से, ठीक है। देखो एक हज़ार एम एल विथ वाटर। अब ये जो आप बना लिए, क्या किए, one point seven two six gram आप फेरिक अमोनियम सल्फेट लिए, फिर ten M L of zero point one normal H two S O four लिए, उसमें मिलाएँ, फिर वन थाउजेंड एम एल तक टोटल वन थाउजेंड एम एल तक वॉल्यूम मेकअप कर दिए वाटर के हेल्प से, ठीक है। अब ये जो सोल्यूशन बना इसका दो एम एल हम लोग को लेना है, ठीक है। यहाँ पे जो हम लोग देखो दो एम एल यहाँ पे ले रहे थे, ये देखो यहाँ पे टेक टू एम एल जो standard iron solution, तो वो जैसे प्रिपेयर किए उसका दो एम एल सोल्यूशन का दो एम एल लेना है हम लोग को और चालीस एम एल ऑफ वाटर में मिलाना है, ठीक है, ये चीज़। तो ऐसे आप स्टैंडर्ड प्रिपेयर कर लोगे। तो दोनों को कंपेयर करने के बाद हम ऑब्जर्वेशन लिखते हैं कि ऑब्जर्वेशन क्या है हमारा। तो our observation shows that on comparing the sample with the standard, sample को हमेशा स्टैंडर्ड्स कंपेयर करो, तो सैंपल को जब स्टैंडर्ड्स कंपेयर किया गया, जो हमारा रिजल्ट हुआ या जो limit test है वो पास हुआ कि फेल, आपको लैब में परफॉर्म करने के बाद पता चल जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखो ये देखो ये है स्टैंडर्ड अगर, ये है सैंपल अगर, ठीक है, सैंपल अगर, अगर सैंपल की बात करूँ, अगर ये लाइटर पिंक है मान लो, या तो लाइटर purple colour में है और ये डार्क पर्पल है मान लो स्टैंडर्ड, तो क्योंकि सैंपल हमारा लाइटर कलर में है ये स्टैंडर्ड के कलर से, इसलिए हमारा limit test पास हो जाएगा। जबकि अगर ये अपोजिट होता है कलर में, ठीक है, अपोजिट होता है तो हमारा limit test क्या होता है, फेल हो जाता है। तो ये हमारा general principle of limit test का, जो कि हम लोग limit test का जो इंट्रोडक्शन वीडियो था उसमें बात कर लिए थे, ठीक है, लेक्चर नंबर सेकंड में आपका। तो देखो अब मैं आपको बताया था कि ये जो limit test परफॉर्म किया गया है यहाँ पे, देखो इसमें मिस्टेक क्या है या कि क्या इसमें गलती हुई है जो हमारा जिसके कारण रिजल्ट नहीं आ पाया है। तो ध्यान से देखो, अगर मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ एक मिनट, देखो यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा वाइट वाइट जो है कि पीपीटी प्रेसिपिटेट। अब मैं आपको बताया कि प्रेसिपिटेट नहीं बनना चाहिए, अगर प्रेसिपिटेट बन जाएगा तो चिलेट रिंग बेसिकली जो ferrous thioglycolate है वो फॉर्म नहीं हो पाएगा। तो पीपीटी ना बनने के लिए हम लोग क्या ऐड करते थे, सिट्रिक एसिड। सिट्रिक एसिड का काम होता था iron का प्रेसिपिटेट नहीं बनने देता था। तो सिट्रिक एसिड इसमें हो सके न कोई ऐड किया हो परफॉर्म करते वक्त, ठीक है। और दूसरा कमी क्या है इसमें, दूसरी मिस्टेक क्या है कि देखो कलर अपीयर नहीं हो रहा है, ठीक है। ये देखो एक मिनट, ये जो आपको रिएक्शन परफॉर्म किया गया है बेसिकली जो लिमिटेड परफॉर्म किया गया है, इसमें देखो कलर देखो, ये भी वाइट कलर का है और ये भी वाइट कलर का है, मिल्की वाइट कलर का है दोनों। जबकि हम लोग पढ़ रहे हैं कि हमारा purple colour या डीप पिंक कलर आना चाहिए, जबकि ऐसा कुछ नहीं दिख रहा हमको, ठीक है। अब ऐसा क्यों है, हो सकता है इसमें अमोनिया को ऐड ना किया गया हो, ठीक है, अमोनिया को ऐड नहीं किया गया हो, या तो उतने क्वांटिटी में ना ऐड किया गया हो जब तक कि सोल्यूशन हमारा बेसिक ना हो गया हो, ठीक है। क्योंकि मैं आपको बताया हो सके ferrous thioglycolate मान लो फॉर्म हो गया हो, लेकिन वो एसिड या न्यूट्रल मीडियम हमेशा कलरलेस होता है, ठीक है। और वो पिंक कलर तभी शो करता है या तो purple colour तभी शो करेगा जब वो बेसिक सोल्यूशन, मतलब जो सोल्यूशन का नेचर होगा जब बेसिक होगा, तो उसके लिए हम लोग अमोनिया ऐड करते हैं सफिशिएंट अमाउंट में जब तक कि नेचर जो है सोल्यूशन का बेसिक ना हो जाता है, ठीक है। इसीलिए अमोनिया को इसमें ऐड हो सके ना किया गया हो, या तो उतने अमाउंट तक नहीं ऐड किया गया जबकि हमारा जो सोल्यूशन है उसका नेचर बेसिक ना हो, ठीक है। क्योंकि बेसिकली पहले देखो thioglycolic acid आपका एक एसिड है, तो पहले एसिड था मान लो, आप कुछ एम ही अगर अमोनिया डाले तो एसिड और बेस, अमोनिया एक बेस है, तो रिएक्ट करके न्यूट्रल सोल्यूशन हो गया होगा। और मैं आपको बताया न्यूट्रल सोल्यूशन में भी आपका ferrous thioglycolate colourless होता है, तो आपको अमोनिया को थोड़ा सा और क्वांटिटी में डालना होगा और देखना होगा कि हमारे सोल्यूशन का नेचर बेसिक हो रहा है कि नहीं और कलर चेंज हो रहा है कि नहीं purple colour में या लाइटर डीप पिंक कलर में, ठीक है।
तो ये इसमें कमी थी बेसिकली। तो अगर आपको वीडियो समझ में आ गया हो अगर अच्छे से तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और जो भी डाउट हो तो प्लीज़ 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 कमेंट कर देना, ठीक है। कमेंट कर दोगे तो आपके जितने भी डाउट हैं वो मैं क्लियर करने का ट्राई करूँगा, ठीक है। फिर तो मिलते हैं ऐसे ही अगले नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।